हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया ने पहले ओडीआई मुकाबले में पाकिस्तान को एक तरफा अंदाज में 88 रनों से हरा के तीन मैचों की सीरीज में एक शून्य की लीड बना ली है। सीरीज का दूसरा मुकाबला 31 मार्च को गद्दाफी स्टेडियम लाहौर में खेला जाना है और आज के इस वीडियो में हम इस दूसरे ओडीआई मुकाबले का प्रीव्यू करने वाले हैं, बताएंगे दोनों ही टीमों के टीम न्यूज के बारे में। इसके अलावा बात करने वाले हैं पिच कैसा खेलने वाली है इस दूसरे मुकाबले के लिए, playing11 क्या रखने वाली हैं दोनों टीमें, मैच प्रीव्यू Match Prediction देने के साथ साथ एक बेहतरीन Dream11 टीम भी देंगे जिसे पिक करके आप काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं Dream11 के ऐप से। तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल भी जरूर ऑन कर लीजिएगा और साथ ही वीडियो को एक लाइक भी कर दीजिएगा। दोस्तों बात करें गद्दाफी स्टेडियम लाहौर की, तो ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है। जैसा कि हमने pitchreport वाले ऑप्शन में भी आपको बताया था कि यहाँ पर ढेरों स्कोर बनते आए हैं। हालांकि बीच-बीच में थोड़ी बहुत गेंदबाजी भी अपना अवसर दिखाती है, लेकिन निश्चित तौर पर ये बैटिंग फ्रेंडली पिच है। यहाँ पर पिछले मुकाबले को लेके इकसठ मुकाबले हो गए हैं, जिसमें पहले बैटिंग करते हुए बत्तीस बार जबकि चेज करते हुए अट्ठाईस बार टीमें जीती हैं। पहले इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ पचास से दो सौ सत्तर के बीच में रहता है। हाईएस्ट टोटल की बात करें तो पाकिस्तानी टीम ने जिम्बाब्वे के खिलाफ इसी वेन्यू पे पचास ओवरों में तीन सौ पचहत्तर किए थे, जबकि लोएस्ट टोटल में पाकिस्तानी टीम श्रीलंका के सामने मात्र पचहत्तर रनों पे ऑल आउट हो गई थी। वैसे यहाँ हाईएस्ट स्कोर चेज भी ऑस्ट्रेलिया के ही नाम है, जिसने पाकिस्तान के ही खिलाफ यहाँ पर तीन सौ पंद्रह के जवाब में अड़तालीस दशमलव पाँच ओवरों में तीन सौ सोलह कर लिए थे। वैसे स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो पिछले मुकाबलों के मुकाबले के बाद यहाँ दो सौ से कम इस वेन्यू पर पहली इनिंग में ग्यारह मैच में दो सौ से दो सौ उनचास, अट्ठारह, दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे, बाईस और तीन सौ प्लस भी दस बार यहाँ पर बन चुका है। इसके बाद दोस्तों बात करें अगर हम टीम न्यूज की, तो यहाँ पर पाकिस्तानी टीम के लिए मोहम्मद आसिफ की वापसी हो सकती है इस मुकाबले में, जबकि सऊद शकील को बाहर बैठना पड़ सकता है, जबकि उनके स्टार तेज गेंदबाज शाहीन शाह अफरीदी की वापसी संभावित है मोहम्मद वसीम जूनियर की जगह पर। तो वहीं पर पाकिस्तान के लिए बुरी खबर यह है कि शादाब खान की इंजरी अभी भी ठीक नहीं हुई है और दूसरे मुकाबले के लिए फिट नहीं है। तो वहीं ऑस्ट्रेलिया के पास भी कुछ समस्याएं हैं। उनके दो प्रमुख खिलाड़ी जोश इंग्लिस और एश्टन अगर कोविड पॉजिटिव होने की वजह से इस मुकाबले में भी पार्टिसिपेट नहीं कर पाएंगे, जबकि मिचेल मार्श की इंजरी अभी भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई है। तो टीमें कुछ इस प्रकार से नज़र आ सकती है, जिसमें आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया के लिए Aaron Finch, Travis Head, Ben McDermott, Marnus Labuschagne, Marcus Stoinis, Alex Carey, Cameron Green, Sean Abbott, Nathan Ellis, Adam Zampa और मिचेल स्वेप्सन खेल सकते हैं। तो बात करें हम पाकिस्तानी टीम की, तो पाकिस्तान के लिए यहाँ पर इमाम उल हक के साथ फ़खर जमा, इसके बाद बाबर आजम, आसिफ अली, मोहम्मद रिजवान, खुशदिल शाह, इफ्तिखार अहमद, हसन अली, हारिस राउफ, जाहिद महमूद और शाहीन शाह अफरीदी की प्लेइंग इलेवन में जगह बन सकती है। इसके बाद दोस्तों मैच प्रीव्यू की बात करें तो यहाँ पर एक बार फिर से मुकाबला कांटे का होगा और पिछली जीत से काफ़ी कॉन्फिडेंट होकर आएगी ऑस्ट्रेलियन टीम, लेकिन निश्चित तौर पर पाकिस्तानी टीम ये प्रयास करेगी कि यहाँ पर किसी तरह से मुकाबला जीत के सीरीज में अपनी जीवटता बनाई रखी जाए और सीरीज को एक एक सी बराबरी पर ले आया जाए। और निश्चित तौर पर पाकिस्तानी टीम को अगर टॉस का साथ मिला तो यहाँ पर वापसी भी कर सकती है। इसके बाद दोस्तों अगर हम बात करें, अगर आप फैंटेसी क्रिकेट खेलते हैं तो फैंटेसी क्रिकेट के लिए हमने जो एक टीम रिकमेंड की है उससे पहले आप टॉस के बाद टीम को स्किप कर लेना है। फिलहाल Dream11 के ऐप पर क्रेडिट का बहुत इशू आ रहा है, खासकर पिछले मुकाबले में ट्रेविस हेड और इमाम उल हक जैसे बल्लेबाजों के शानदार स्कोर के बाद उनके जो पॉइंट्स हैं वो बढ़ गए हैं और उनको मैनेज करना काफ़ी मुश्किल हो रहा है। फिलहाल हमने जो एक टीम बनाई है इसमें विकेट कीपिंग के ऑप्शन पर कैरी और रिजवान को दोनों विकेट कीपर को पिक किया है। इस बार बल्लेबाजी विकल्प में दोस्तों Travis Head, Babar Azam, Marnus Labuschagne, Fakhar Zaman और खुशदिल शाह को पिक किया है। इस बार दोस्तों हमने क्रेडिट की वजह से इमाम उल हक पर चांस लिया है। ऑलराउंडिंग विकल्प में दोस्तों हमने कैमरन ग्रीन को पिक किया है, जबकि गेंदबाजी विकल्प में सीन एबॉट, एडम जंपा और शाहीन शाह अफरीदी को हमने गेंदबाज के तौर पर पिक किया है। कैप्टन दोस्तों इस मुकाबले का हमने बाबर आजम को, जबकि वाइस कैप्टन के रूप में इस बार फखर जमा को पिक किया है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।